नमस्कार मैं गुट्टेश्रफ अंडे डिजी पी बिहार यह वीडियो इसलिए बना रहा हूं कि बहुत लोगों को कन्फ्यूजन है कि तीसरे चरण के लॉक्टाउन में साहथ कुछ छूट है कोई छूट नहीं है कोई छूट नहीं है तीसरे चरण का लॉक्टाउन की वैसे जैसे परले चरण का लॉक्टाउन था आम आदमी के लिए कोई छूट नहीं है के वल और जोन में कुछ कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी कुछ सरकारी कामकाज के लिए लाव किया गया है विशेज परिस्थिती में कोई दुकाने खुलने का संबंधित जिरा प्रसाशन निर कोई मोर नहीं कुलेगा खोई मोल नहीं कुलेगा कोई शिनेम पर और तर स्मयन है आधनि प्रसेंक्रिंट पर पास लेकर के शूट एक चलतक प्यदक आदमी नहीं और प्रस लेकर के गाड़ी में भी बहुत ज्रोडी काम से कहिं जाना हो तो डॉआशी रभाटि नहीं कर दो आदीं इससे जआरा दिमी नहीं सकता एक एक स्ट्रेट से और सथे करें दूसरे में तो आप गाले नहीं सकते सक्सवार चालू रहेंगी यसे पहले चालू थी मधू भारेशंठ्या में आ रहे हैं हमारे बाई बाहर से बहुत परिसानी से आ रहे हैं बहुत परिसाणी बहुत कर्ष्द को ने होगा है जेला है उनकी पीरा से हम औगत हैं इनके काने कम करते हैं यहां जो हैंगे प्लॉक में ले जाए जाए जाए언दॉ इसमें पूरी स्प्रसाशन का डॉक्टर का स्वास्त से जुड़े हुए सभी कर्मचारियों का पूरा सहयोग करेंगे कहीं विवाद नहीं कहीं जंजट नहीं हमारे लोग भी बहुत कठिन परिफितियों में जान जोखिम में डाल करके काम कर रहे हैं आपकी पूरी हमदर्द हैं वो हारत के भविष्य हैं भारत की तकदीर हैं विहार के आनबांसाम हैं उन्हें तो बहुत ही मर्यादा का बहुत ही अंसासन का पार्लं करना है और पूलिस पर हमले भी कहीं कहीं हो जाते हैं मैं उन्हों को कहना चाहता हूं कि पूलिस पर प्रसासन पर और मेडिकल के कर पर कोई भी अगर हमला करता है बहुत ही जगन्य अपराद है उनके साथ सक्त कानूनी कारवाई की जाएगी सैक्रों लोगों को जेल में भेजा गया है अब आदमें उनका गुंड़ा पंजी में भी नाम लिख दिया जाएगा ताकि आगे के लिए उनको बहुत परिशानी हो और उसी तरह से सोचल मीडिया पर गलत पोस्ट करने वाले संपरदायक दंगा या फसाद की स्तिती पैदा करने वाले नफरत पहनाने वाले जो पोस्ट करेंगे सैक्रों लोगों को हमनों जेल में दिया आप दिली में हो मंबभी में हो आमदाबाद में हो देश के किसी कोने में हो लेकि इस तरह का पोस्ट अगर करते हैं मुकदमा होगा आपको आज नकल पकड़ा जाएगा गुंडारेश्ट में आपका नाम दर्ज होगा आपका चार्शिट करेंगे इस पीडिकायल कराएंगे सामपरदाय सद्वाव को किसी भी हालत में बिहार में बगड़ने नही आपके सहयोग से यह लॉकडाउन सफल हुआ है आपके सहयोग से ही अभी तक बिहार बचा है बचाएं आगे वाला समय और खत्रे का है बहुत खत्रा खामने है अगर आप अगले 15-20 दिन तक बिहार को बचा लेंगे तो हम सब बच जाएंगे बिहार बच जाएगा यह इस बत्यागा आप समुकुपना